नमस्कार, INBCN के दर्शकों का मैं रत्नाकर खास मुलाकात इस कार्यक्रम में स्वागत करता हूँ। विद्या विनय न शोभते, ये कहावत महज कहावत नहीं है। जिस तरह से हमारे वस्त्र हमारे व्यक्तिमत्व को निखारते हैं, उसी तरह से विद्या और संस्कार हमारे अंतर्गत व्यक्तिगत का व्यक्तिमत्व का विकास करती है। तो ये अंतर्गत विद्या का ग्रहण करना और संस्कारों का ग्रहण करना ये अत्यंत आवश्यक होता है। ऐसी एक एकेडमी है जो nagpur और भंडारा में है, डीडीएस एकेडमी, जो केवल शिक्षा ही नहीं देती, संस्कार भी देती है और आधुनिकता की जोड़ के साथ में विद्यार्थियों को उज्जवल भविष्य को ले जाती है। डीडीएस के संचालक अविनाश देशपांडे सर इस वक्त हमारे साथ में मौजूद हैं, उनका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे स्टूडियो में। सर, आज का दौर एक आधुनिकता का दौर है, हम बदलाव की ओर हैं। बदल एक शाश्वत चीज है, हम कहते हैं कि change is the only constant. शिक्षा नीति का भी बदलना तय है, बदला बदलाव भी हो रहे हैं। ये बदलाव किस तरह से क्या है, हमारे दर्शक जानना चाहेंगे।
आखिरी बदलाव जो शिक्षा नीति में आया था वो 92 में आया था, वो बहुत ड्रास्टिक चेंज नहीं हुए थे। यानी इतने साल से हमने शिक्षा नीति में कोई परिवर्तन किया ही नहीं है।
किया ही नहीं।
आज मैं देखता हूं, जो भी युवा देखता हूं उसको पूछता हूं क्या करना है, तो आंसर मिलता है मुझे जॉब करना है, ये कंपनी में जॉब करना है, वो कंपनी में जॉब करना है। हमें ऐसी शिक्षा नीति चाहिए जो जॉब दे सकती है, तो हमारा जीडीपी बढ़ जाएगा।
बिल्कुल सही बात है कि हमें जॉब लेने के हिसाब से शिक्षा ग्रहण करना इतना ही हमारा लिमिटेशन नहीं होना चाहिए, बल्कि हमें ये जरूरी है कि मैं खुद एंटरप्रेन्योर बनूं और मैं ही ऐसे जॉब क्रिएट करूं, मतलब हमें क्रिएटर बनना है।
राइट, बिल्कुल बिल्कुल सही।
तो ये एक हम कह सकते हैं कि ये एक ज़रूरत है कि शिक्षा नीति में जो है वो चेंज हो। इसके जो शिक्षा नीति में जो बदलाव होने चाहिए वो किस तरह से होने चाहिए, आपकी अपेक्षाएं क्या है और इसके क्या परिणाम होंगे या दुष्परिणाम होंगे?
एक एग्जाम्पल से ही स्टार्ट कर देता हूं।
जी।
बीच में मैंने एक वेबिनार लिया था और उस वेबिनार ने मैंने स्टूडेंट को पूछा था कि जो पूछना है पूछ लो करके।
जी। जी। उनके जो मन में जो चल रहा था सवाल,
तो करेक्ट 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 उन, उनके मन में क्या चल रहा है करके। तो एक स्टूडेंट ने मुझे पूछा था कि मुझे साइंस लेने की इच्छा है लेकिन मुझे संगीत लेना है। तो मैंने कहा देखो कि हमारा जो पैटर्न है ऐसा <laughs> बिल्कुल बिल्कुल।
सरप्राइज भी हुए होंगे शायद आप।
तो मैंने कहा कि ऐसा कुछ होता नहीं है।
जी।
एक पैटर्न कैसा होता है, साइंस लेना है, कॉमर्स लेना है, आर्ट्स लेना है, या पॉलिटेक्निक करना है, यहाँ करना है, ये फिक्स है, हमारे नॉर्म फिक्स है कि भाई ऐसा ऐसा करने से ऐसा होता है करके। तो तुझे साइंस लेना तो साइंस ले ले, आर्ट्स लेना तो आर्ट्स ले ले। नहीं बोले साइंस में तो दिलचस्पी है लेकिन मैं संगीत कैसा ले सकता हूँ? तो मैंने कहा कि जो नई शिक्षा आ रही है, नीति आ रही है, शिक्षा नीति आ रही है, तो यहाँ तो इसमें बहुत ज़्यादा फ्रीडम दिया है कि यदि मुझे मैथमेटिक्स लेना है उसके साथ मैं अकाउंटेंसी भी ले सकता हूँ, मैं संगीत भी ले सकता हूँ, मैं बायोलॉजी ले सकता हूँ, यानी जितना जैसा चाहिए मैं अपने आप को डेवलप कर सकता हूँ।
जी।
आज क्या होता है कि इतना बच्चा प्रेशराइज दिखता है कि ऐसा लगता है कि नहीं कि भाई मर मर के, यानी उसकी इच्छा नहीं है, फिर भी पापा ने कहा तुझे साइंस लेना है, उसने साइंस ले लिया था।
फिर भी वो सही बात है। मतलब कहीं ना कहीं जिसे हम, जैसे आपने एग्जांपल दिया कि साइंस और म्यूजिक, तो आज के दौर में हमें एक एजुकेशन, एक प्रोफेशनल एजुकेशन के साथ में हमारी हॉबी को भी उस एजुकेशन में शामिल करके हमारा जो एक व्यक्तिमत्व विकास है वो, जैसे साइंस हम कहते हैं कि एक बहुत ही टेंस सब्जेक्ट होता है, लेकिन उसमें म्यूजिक का जोड़ अगर दिया जाए तो वो टेंस सब्जेक्ट थोड़ा सा और आनंददायी हो जाएगा।
हम्म। करेक्ट, बस बस बस, वही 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 वही, करेक्ट करेक्ट, हम्म, करेक्ट करेक्ट करेक्ट। उसको मैंने यही सलाह दी, मैंने कहा तू इंजीनियरिंग कर ले, अच्छे अच्छा जॉब मिला तो ये पाँच दिन तेरे को जॉब करना है और दो दिन संगीत करना है <laughs> तो दोनों हो जाएंगे अभी के शिक्षा प्रणाली में।
संगीत करना है। जी बराबर, ये, ये वो हम कहेंगे उसका फ्यूजन प्रॉपरली हो जाएगा, संगीत का भी और शिक्षा का भी, और एक भविष्य, एक उज्जवल भविष्य के भी काम करना।
हाँ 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 हाँ, correct correct
एक और टर्म है सर, स्किल्ड बेस्ड एजुकेशन, जिसकी भी अभी काफ़ी चर्चाएं हो रही हैं।
correct, yes yes yes, right right.
तो ये स्किल्ड बेस्ड एजुकेशन क्या है और इस पर क्या आ, मतलब एक्सपेरिमेंट्स हो रहे हैं और कैसे होना चाहिए?
जो नई शिक्षा नीति है वहाँ क्या होता है, एट नाइन टेन में भी आप छोटे छोटे सिलेबस ले सकते हो। क्या कैसे करना कि पौधों को पानी कैसे देना है, उसको कैसे उगाना है, या सिलाई मशीन कैसे चलाना है, यहाँ से धीरे धीरे डेवलप डेवलप करके रखा है।
जी।
एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, अभी भी वो थोड़ी स्कीम आ रही है, नई शिक्षा की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, शिक्षा नीति की बात नहीं कर रहा हूँ। एक डेढ़ साल पहले गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक स्कीम लॉन्च की थी, उसका नाम था अटल टिंकरिंग लैब।
जी।
हम्म।
ये हमारे लिए नई बात है।
यस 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 यस। तो क्या होता है कि nagpur के कुछ स्कूल में ऐसी लैब दी थी और उसका थीम क्या था कि बच्चों को हम आपको फंडिंग देंगे, ओके, और बच्चों को जैसा करना है वैसा करने दो, ओके।
जी।
एक उसको रोबोट दिया है, उसको समझाया कि रोबोट ऐसा ऐसा काम कर सकता है, ये रोबोट तेरे को दे दिया है, तो अपने हिसाब से उसको चला, जैसा चाहिए वैसे चला। तो जब एक एक करके एक एक पार्ट करके बच्चा उसको देखेगा तो नेचुरली वो डेवलप हो जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
हमारे ज़माने में क्या था कि प्रैक्टिकल है तो सर ने करके दिया, ठीक है अब रीडिंग लो करके, तो हाथ लगाने की तो कोई बात ही नहीं थी वहाँ।
कि टूट फूट हो गया तो एक डर, तो ये जो एक प्रैक्टिकल में के बीच में जो डर की भावना है वो अगर ख़त्म हो जाए तो मुझे लगता है कि जो आने वाली पीढ़ी जो है वो और खुले मन से और अपना डेडिकेशन हंड्रेड परसेंट दे सकेंगे।
हाँ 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 हाँ, yes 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 yes, उसको अपना लाइकिंग समझ में आ जाएगा। एट नाइन टेन में जो छोटे छोटे सिलेबस दिए हैं, तो मुझे लगता है कि गार्डनिंग अच्छा कर सकता हूँ मैं, मैं सिलाई अच्छा कर सकता हूँ, मैं ड्राइंग अच्छा कर सकता हूँ, तो उसको धीरे धीरे समझ में आएगा कि मुझे एग्जैक्टली क्या करना है करके।
जी। सर, अभी आपसे बात करते वक्त आपने मुझे हर बार जो समझाने की कोशिश की है वो आपने एग्जाम्पल देके समझाई, तो और ये समझ के में भी बड़ी आसानी हो गई है।
हाँ।
तो हम कहेंगे कि ये एग्जाम्पल पैटर्न है। तो ये एग्जाम्पल पैटर्न कितना परिणाम होता है इसका? मतलब मेरे ख्याल से तो ये एग्जाम्पल बेस्ड पैटर्न से अगर हम एजुकेशन दें तो मेरे ख्याल से विद्यार्थियों को भी ज़्यादा समझने में आसानी होगी, उनको मेमोराइज करने में भी आसानी होगी।
यस, उसमें एक पैट ऐड करता हूँ जो उन्होंने पैटर्न में दिया है।
आपका क्या विचार है?
आज का पैटर्न कैसा है कि गांधी जी ने सत्याग्रह किया, ठीक है, नेहरू जी ने ऐसा किया, हमने पढ़ लिया, आपने पढ़ लिया, फिर मैंने उसके ऊपर आंसर लिखे कि सत्याग्रह कब हुआ था, कैसे हुआ था, क्या हुआ था।
जी।
तो नया शिक्षा नीति में उनकी उम्मीद क्या है कि उनको थिंकिंग करने दो।
सही।
काश गांधी जी नहीं होते तो,
<laughs>
सत्याग्रह नहीं होता तो। Let them visualize, let them think in that way कि नेहरू जी ने ऐसा नहीं किया होता तो।
सही बात।
आज क्या कि नेहरू जी ने ऐसा किया है, ये पैटर्न ऐसा है, ऐसा मैंने कहा, दो तीन बार पढ़ लिया, लिख दिया, पेपर दिया, 90% मिल गए।
This is something more theoretical.
Yes yes, there you need to think over it कि जैसे क्या होता है, ऐसा नहीं हुआ होता तो क्या होता, you you apply your knowledge there, you apply your skill there.
Yes, with logic also.
तो ये ये उसमें ऐड कर दिया। Yes yes, with logic, with logic.
सही बात है। तो इससे क्या है कि वो उनकी वैचारिक शक्ति को भी चालना मिलेगी।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, ये यही चाहते थे।
बिल्कुल सही बात है। और ये ये ऐसा होने से भी कई, कई बार जो है ना कि एक सुप्त जो हमारे अंदर की शक्ति रहती है, तो मेरे ख्याल से ये पैटर्न से वो सुप्त शक्ति, मतलब जितने लोग हमारे सामने आपके क्लास में सौ विद्यार्थी अगर है तो सौ विद्यार्थियों की अपनी अलग अलग व्यक्तिमत्व है, और व्यक्तिमत्व में से ऐसी चीज़ें कई बार उभर के आने की संभावना है।
हाँ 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 हाँ, क्रिएटिविटी बच्चों की है। बिल्कुल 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 बिल्कुल, करेक्ट।
ये बेस पे मुझे लगता है बहुत ज़्यादा है।
एक बात और अच्छा ऐड किया है, आज की तारीख में क्या है कि जितना हमारा जीडीपी है उसके तीन परसेंट हम एजुकेशन को देते हैं।
जी। अच्छा।
हो, तो नए पैटर्न में क्या दिया है कि छः परसेंट दे दिए हैं, तो जितना फंडिंग ज़्यादा आएगा उतने डेवलपमेंट के लिए हम कुछ नए कुछ एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। नए एवेन्यूज मिलेंगे, नए इंफ्रास्ट्रक्चर्स की प्राप्ति हो सकती है।
बिल्कुल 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 बिल्कुल, करेक्ट करेक्ट करेक्ट।
इससे मतलब आने वाली पीढ़ी के लिए फायदा है, बस उसका यूटिलाइजेशन प्रॉपर तरीके से होना चाहिए।
जो पेंडेमिक नहीं होता ना तो 2021 में ही उसको स्टार्ट कर देते।
जी।
अब पता नहीं कि जब तक ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता कुछ नया स्टार्ट करने लगता है। मुझे लगता है कि बाईस तेईस तक हो जाना चाहिए।
बिल्कुल सही बात कही, लेकिन आपने अभी पेंडेमिक की बात की, डेढ़ साल से हम पेंडेमिक से गुजर रहे हैं।
हम्म, राइट,
हालात कभी 19 कभी 20 कभी बहुत भयावह, कभी ऐसा लगता है कि स्थिति अब कंट्रोल में आ रही है, लेकिन कोई इसका हमें एक ठोस जो है एक भविष्य दिख नहीं रहा है आज की स्थिति में।
हाँ। नहीं। नहीं।
लेकिन इसी बीच निर्णय हुआ कि ऑनलाइन शिक्षा पद्धति हो, सबको मजबूरीवश कहिए या कोई चॉइस नहीं था तो उसको अडॉप्ट करना पड़ा, किया भी।
बराबर। सही है, सही।
तो ऑनलाइन शिक्षण पद्धति से ऑफलाइन शिक्षा पद्धति से ऑनलाइन में आने के में क्या आपको फर्क महसूस हुआ?
देखो, every coin has a two sides.
Correct.
तो मैं एक अच्छी बात बोल रहा हूँ कि ऑनलाइन का अच्छा अच्छा क्या है ऑनलाइन में करके।
जी जी।
आज कैसा है कि मैं देहात में रहता हूँ, मान लो मैं काटो में रहता हूँ, कलमेश्वर में रहता हूँ या किसी और छोटे गांव में रहता हूँ, रिमोट एरिया में रहता हूँ, और मुझे nagpur में पढ़ने के लिए आना है, तो मेरे लिए बहुत एक्सपेंडिचर ज़्यादा होता है उसका, क्योंकि मुझे रहने का है, खाने का है, ये सब तो मुझे खर्चा करना ही है।
रिमोट रिमोट प्लेस में रहते हैं। बिल्कुल।
ओके, और पेरेंट के साथ दूर जाना है। अब यदि मैं ऑनलाइन ही पढ़ना चाहूँगा तो ऑब्वियसली मेरे पास मल्टीपल चॉइस है। कैसे कि फिजिक्स के लिए मैं ये सर ले सकता हूँ, मैं केमिस्ट्री में ये सर ले सकता हूँ, मैथ के लिए वो सर ले सकता हूँ, तो जैसा मुझे चाहिए वो सर मैं ले सकता हूँ। एक चॉइस होता है।
Tailor made
correct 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 correct, बिल्कुल बिल्कुल प्रॉपर शब्द है वो एक।
एक्टिविटीज आप कर सकते हैं।
और दूसरी बात कैसी है कि फीस भी कम लगती है।
बिल्कुल।
ओके, तो मेरा फाइनेंशियल भी थोड़ा सा फ़ायदा हो जाता है, जाने आने का खर्चा भी बच जाता है। और जो ट्रैवल का बात आती है, मैं यहाँ से निकलूँ, घर में जाऊँ, वहाँ से वहाँ जाऊँ, वहाँ से वहाँ जाऊँ, तो एक एक्सीडेंट के केसेस भी ये डेढ़ साल में बहुत कम हो चुके हैं। आपने ध्यान मार किया होगा।
जी जी जी, बिल्कुल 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 इत्तेफाक रखता हूँ सर आपसे, आपने बिल्कुल सही बात कही है।
हाँ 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 हाँ
अब ये ऑनलाइन शिक्षा पद्धति, इससे बच्चों ने किस मानसिकता से गुजरना चाहिए, ये भी एक अहम सवाल है। और आपने ऑनलाइन पद्धति का अवलंबन भी किया है, तो आप इसमें जो स्टूडेंट्स हैं इनको कैसे क्या एडवाइस करेंगे?
हाँ हाँ
कि मैं तो ये भी जानना चाहूँगा कि जो बच्चों को आपने पढ़ाया है उस पर ये ऑनलाइन शिक्षा पद्धति के परिणाम क्या हुए और आप उनको क्या एडवाइस करेंगे?
हाँ। देखो, मैंने अभी कहा था कि every coin has a two side, तो मैंने अच्छी बातें बताई हैं कि भाई ऐसा ऐसा है, आपका चॉइस है, आपका टीचर है, घर में बैठे पढ़ सकते हैं, पैसे की बचत होंगी और समय की भी बचत होंगी, ये उसके प्लस पॉइंट्स हैं।
यस, बिल्कुल बिल्कुल।
तो माइनस पॉइंट क्या आते हैं, कभी नेटवर्क नहीं आता है।
हम्म।
ओके, जब, जब मैं पढ़ाता हूँ तो मैं क्या देखता हूँ कि इतने इतने स्टूडेंट मेरे क्लास में बैठे हैं, एक ड्रॉप हुआ, दो ड्रॉप हुआ, तीन ड्रॉप हुआ, तो मैंने फोन करके पूछा कि ड्रॉप क्यों हो, बोले नेटवर्क ही गया हमारा, हम क्या कर सकते हैं।
टेक्निकल प्रॉब्लम।
<laughs> तो ये उसका एक शॉर्ट कमिंग भी आता है। एक दूसरी बात कैसी आती है कि जो अभी स्टूडेंट हैं उनको थोड़ी दिक्कत जाएंगी, इस शिक्षा पद्धति में, क्योंकि इतने साल से एक ही आदत है कि सामने सर है और <laughs> स्टूडेंट पीछे है।
सर खड़े हैं, मैं पढ़ रहा हूँ।
तो क्या होता है मालूम है कि सर का भी ध्यान जाता है कि उसने होमवर्क किया कि नहीं, उसकी बॉडी लैंग्वेज कैसी है। ओके, होमवर्क नहीं किया होगा तो चलो कुछ पनिशमेंट मिलती है, फिर पेरेंट को बुलाते हैं कि आपके बच्चे ने होमवर्क नहीं किया है करके, यानी ये सब बातें आ जाती है।
एक मनोवैज्ञानिक दबाव जो है उसके बच्चे के मन के ऊपर में रहता है।
करेक्ट करेक्ट करेक्ट। ये ऑनलाइन क्लास का एक माइनस पॉइंट कैसा है कि ऑनलाइन क्लास में पेरेंट की जिम्मेदारी बहुत ज़्यादा रहती है।
ऑफलाइन बिल्कुल
ऑफलाइन में क्या होता है मालूम है क्या कि मैंने सर के पास ला के दिया, अब सर आप देखते बैठो, और हम भी उतनी ही जिम्मेदारी से देखते थे। आज क्या होता है, बच्चा क्या करता है कि ऑनलाइन में वो लॉगिन तो कर लेता है और ये पता नहीं कि वो सचमुच पढ़ रहा है कि नहीं पढ़ रहा है करके।
सही बात,
हाँ, तो मैंने लॉगिन करके दे दिया, मैं उधर जा रहा हूँ उधर जा, और मैंने मेरा कैमरा बंद कर दिया, तो आपको तो पता नहीं, आप क्या बोल रहे हैं कि देख है करके। दूसरी बात, जो भी होमवर्क दिया है, होमवर्क डिस्क्रिप्टिव है, it is very difficult to check, तो फिर ये पेरेंट की जिम्मेदारी बनती है। यदि होमवर्क मल्टीपल चॉइस का है और हमको भेज दिया तो झट से हम उसको चेक करके दे सकते हैं, तो ये उसका एक शॉर्ट कमिंग भी है।
चेक कर लेंगे। तो ये आपने पेरेंट्स की बात की, पेरेंट्स को क्या एडवाइस करेंगे कि किस तरह से उन्होंने फिर अपने बच्चे के ऊपर में ऑनलाइन एजुकेशन पद्धति में क्या-क्या मॉनिटर करना चाहिए?
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ, अच्छा क्वेश्चन पूछा आपने। बीच में मैंने और एक बार पेरेंट के लिए वेबिनार लिया था और मैंने पूछा था कि जो भी आपके सवाल है मुझे पूछो, तो सरप्राइजिंगली आंसर क्या आया कि हमारे बच्चों को समझता नहीं,
जी। नहीं। <laughs>
क्योंकि बच्चों ने एक ब्लॉक करके रखा है कि मुझे ऑनलाइन समझता नहीं, क्योंकि अप टू द टेंथ क्लास उसके सामने सर थे, चल ये कर, तू वो कर, ये वो कर, वो कर, तो एक्चुअली एक सर का इम्पैक्ट था। अब सर का इम्पैक्ट था तो उसको करना ही था, अब कोई कंट्रोल ही नहीं है और पेरेंट को भी समझता नहीं उसमें से, इसलिए वो बच्चा कहता है कि मुझे नहीं समझता। तो पेरेंट के लिए बता रहा हूं, एक सलाह दे रहा हूं आपके माध्यम से कि
जी जी जी। बहुत, और ये बहुत ही महत्वपूर्ण सलाह है क्योंकि बच्चों का भविष्य जो है, पहले की जो पद्धति होती थी कि माँ बाप ये सोचते कि हम पहले इसके गुरु हैं, पहले माँ सबसे पहले गुरु होती, फिर पिता, और उसके बाद में गुरुजन जो स्कूल में जाते थे, तो ये तीनों की जिम्मेदारी होती थी।
हाँ। हम्म। हाँ। करेक्ट करेक्ट, हाँ हाँ।
अब कैसा हो गया कि गुरुजन तो है ही, लेकिन माँ बाप की जिम्मेदारी अब थोड़ी सी बढ़ गई क्योंकि ये सिचुएशन थोड़ी सी ऐसी है।
हम्म ज्यादा, बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा, करेक्ट करेक्ट करेक्ट।
और भविष्य, बच्चों के भविष्य के लिए पेरेंट्स का भी इस तरह से थोड़ा सा मैं तो कहूँगा कि उन्होंने भी आपका विद्यार्थी बन जाना चाहिए। <laughs> अपने अपने बच्चों का भविष्य के लिए आपका विद्यार्थी बनना इसलिए जरूरी है कि वो दोनों साथ मिलकर पढ़े तो एक अपने भविष्य, बच्चे का उज्जवल भविष्य बना सके।
नहीं मैं तो ये बात बोलता हूँ, जो आपने कही ना, बोलता हूँ कि मैं बोलता हूँ कि जो भी हम पढ़ाते हैं ना, आप भी बैठो ना, क्योंकि बहुत सारे पेरेंट ऐसे जिनको मैंने पढ़ाया है और उनके बेटे को पढ़ा रहा हूँ, बेटियों को पढ़ा रहा हूँ।
बहुत जरूरी बात है सर। ये तो बहुत सौभाग्य की बात होगी उनके लिए,
तो मैं उनको ये कहता हूँ कि सर तू भी बैठना रे, तू तू पढ़, तू पढ़, तेरा बच्चा भी पढ़ेगा करके।
रिवीजन हो जाएगा।
ये अ, जो हम पेरेंट्स की हम बात करें, ये कॉम्बिनेशन होना और एक बच्चे भविष्य के, तो इसमें डीडीएस एकेडमी जो है, डीडीएस एकेडमी का कैसा रोल इसमें, आप ये पेंडेमिक की सिचुएशन में आपने किस, किसको किस तरह से हैंडल किया है?
देखो, जैसे सब लोग करते हैं वैसे हमने ऑनलाइन क्लास तो शुरू किया ही है।
जी।
तो एक बात आपको इंसिस्ट कर रहा हूँ कि शायद आपको ऑनलाइन क्लास आपने कभी अटेंड किया नहीं किया मुझे पता नहीं है।
नहीं, हमको करनी पड़ती है, प्रोफेशनल लाइफ में करनी पड़ती है।
हाँ हाँ, तो जो क्लास फील्ड में चल रहा है वो कैसे ऑनलाइन क्लास चल रहा है कि मैंने पढ़ाया है, मैंने मेरा रिकॉर्डिंग कर दिया है और बच्चों को रिकॉर्डिंग दे दिया और बच्चे उस रिकॉर्डिंग से ही पढ़ते हैं।
जी।
ये नॉर्मल ट्रेंड है, but we are different from other.
जी।
हाँ, हमारा क्या कहता है कि हम भी ऑनलाइन पढ़ाते हैं, लेकिन हमारा ऑनलाइन क्लास ये लाइव होता है। ऐसा नहीं कि मैंने 10-12 रिकॉर्डिंग कर दी, जैसे टीवी में एपिसोड 1 एपिसोड 2 होता है, वो सब रिकॉर्डेड होते हैं, हम बस वैसा हमारा कुछ भी नहीं।
सीरियल की तरह।
हर क्लास लाइव क्लास होता है हमारे यहाँ। तो उसका एक फ़ायदा कैसा होता है कि जैसे मैंने एक दो तीन चार यहाँ तक मैंने लिख दिया है, मैंने एक 15-20 स्टेप लिख दिया है, तो मुझे रुकना है, एक मिनट के लिए रुकना है, तो मैं क्या बोलता हूँ कि चलो आ जाओ, चार्ट में आ जाओ, मुझे क्वेश्चन पूछो। तो क्या होता है उसमें बच्चा पूछ लेता है कि सर वो आठवीं लाइन नहीं दिख रही मुझे, वो क्या लिखा है, ये फार्मूला कैसा है मुझे नहीं समझा करके। तो there is a interactive class. तो इंटरेक्टिव क्लास में ही बच्चा ठीक से पढ़ सकता है।
बिल्कुल।
एक दूसरी बात हमने क्या की है कि ये लाइव क्लास है, ओके, तो क्लास खत्म तो कोई बात नहीं है। फिर कोई बच्चा ऐसा कहता है कि मैं गढ़चिरौली से हूँ, मैं रिमोट से हूँ और उस दिन नेटवर्क नहीं था, तो ऐसे बच्चों के लिए भी हम हमारे क्लास की उस दिन की रिकॉर्डिंग भेज देते हैं।
हम्म। जी। मतलब आप दोनों चीज़ों को अडॉप्ट करते हैं कि भैया लाइव तो पढ़ो ताकि आपके पैरामीटर पे आपको जज भी करना हो जाए और कहीं कुछ मिस आउट हो भी गया है तो आपके लिए रिकॉर्डिंग सुरक्षित रहे जिसके माध्यम से आप रिवीजन कर सकते हो।
हाँ, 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 करेक्ट, करेक्ट, हाँ, हाँ, करेक्ट। मैं पेरेंट को एक सलाह दूंगा कि भाई बहुत ही रेयर केसेस में you can ask for the recording.
जी।
जहां तक हो सके क्या होता है लाइव क्लास में क्या होता है कि मैं पढ़ रहा हूँ, मैं कुछ आपको बता रहा हूँ और आपने पूछा, तो आपकी डिफिकल्टी बाकी लोगों की डिफिकल्टी हो सकती है।
बिल्कुल, उसमें से कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे कि डिफिकल्टी तो है लेकिन पूछे कैसे, तो जिसने पूछ लिया उसके वजह से उसने तो समाज सेवा ही कर दी, मैं तो कहूँगा बाकी विद्यार्थियों का भी उसने भलाई कर दिया उसमें।
हाँ, करेक्ट, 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 बिल्कुल, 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 बिल्कुल,
और ऐसे विद्यार्थियों को तो गुरुजन भी काफ़ी अप्रिसिएट करते हैं जो सवाल ज़्यादा पूछते हैं।
हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल,
पेंडेमिक की सिचुएशन में सर बहुत सारी ऐसी सिचुएशन आई कि जहाँ पे कई बच्चों के पेरेंट्स में से आइदर वन और दोनों पेरेंट जो गुजर गए हैं, तो आपसे बातचीत करते वक्त हमने भी सुना कि आपने भी ऐसे बच्चों के लिए कुछ सोचा है, तो हमारे दर्शक भी जानना चाहेंगे डीडीएस एकेडमी ने ऐसे पेंडेमिक सिचुएशन में क्या किया है?
yes, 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 बहुत बुरा हो रहा है, जो ऑल आर सफरर्स, कोई प्लस में कोई माइनस में, थोड़ा सा 19-20 में सब सफरर हैं। तो हमने ऐसा निर्णय लिया है कि जिनके एक पेरेंट या बोथ पेरेंट जिनकी
जी सही।
डेथ हुई है बिकॉज़ ऑफ द corona, हम उन बच्चों को फ्री में दो साल पढ़ाएंगे।
बहुत अच्छी बात है सर। और ये मैं समझता हूँ उन विद्यार्थियों के लिए जिन्होंने अपने पेरेंट्स को खोया हुआ है, या तो माँ को या पिता को, तो उनके लिए एक आने वाले उज्जवल भविष्य के लिए डीडीएस एकेडमी एक ऐसा जरिया हो सकती है कि जो शिक्षा को अपना सब कुछ मानते हैं उनके लिए एक बेहतर जरिया हो सकता है, जिसके लिए मैं हमारे चैनल की तरफ से और दर्शकों की तरफ से आपका बहुत बहुत धन्यवाद भी करूँगा sir.
Thank you sir, thank you, thank you.
जब हम शिक्षा पद्धति की बात कर रहे थे सर कि ऑनलाइन या ऑफलाइन, मैं अगर आपको सीधा ही सवाल पूछूं, आप किसको प्रेफर करोगे, ऑनलाइन को या ऑफलाइन को?
ऑफलाइन को।
क्यों मिस करते हैं विद्यार्थियों को?
हाँ हाँ, क्यों मालूम है क्या कि जब तक स्टूडेंट सामने दिखता नहीं है, उसकी बॉडी लैंग्वेज मैं समझता नहीं हूँ, तब तक उसको कितना समझा कितना नहीं, ये तो जज करना बहुत डिफिकल्ट है।
बिल्कुल, जिस तरह से विद्यार्थियों की परीक्षा होती है तो उस तरह से अपनी भी परीक्षा परीक्षा का जो रिजल्ट है वो विद्यार्थियों के चेहरे से हमें तुरंत पता चलता है।
एक करेक्ट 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 करेक्ट, बिल्कुल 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 बिल्कुल, क्योंकि इन बच्चों को आदत नहीं है।
जी।
इतने साल से उनको एक ही आदत है, स्कूल में जाना है, सर के साथ बैठना है, सर को समझ लेना है। और बहुत बार क्या होता है कि जो सर की बॉडी लैंग्वेज होती है, वन टू वन जब बातें करते तो बच्चे और भी कुछ अच्छा लर्न कर पाते हैं जो ऑनलाइन में नहीं होता है।
बिल्कुल सही बात, बिल्कुल सही बात। अ, हमने सर शिक्षा पद्धति और बदलती शिक्षा नीति पर बात कर ली। हम एक बात जो है आपसे शुरू की थी डीडीएस एकेडमी, हम जानना चाहेंगे डीडीएस एकेडमी के इतिहास के बारे में और आज के बारे में।
yeah. मैं देशपांडे सर हूँ, जैसे सर ने कहा है, मैं डंडे सर, शेटे सर, हम अपने अपने घर में अपने अपने एरिया में हम क्लासेस लेते थे।
जी।
अंदाजन हम 40 साल से पढ़ा रहे हैं।
बाप रे, बहुत ही मतलब शिक्षा का के क्षेत्र में आपका योगदान चार डिकेड से है।
हाँ हाँ हाँ, चार डिकेड से। यानी आज ऐसे स्टूडेंट को पढ़ा रहा हूँ कि जिनके मम्मी या पापा को हमने पढ़ाया है करके। तो, तो नेचुरली क्या हुआ कि 2013 में नीट का पहला एक्सपेरिमेंट हुआ। हमारा रिजल्ट तो पहले से अच्छा था, तो हमने सोचा कि एक प्रॉब्लम हमारे साथ था कि आपके यहाँ पढ़ा, फिर मेरे यहाँ पढ़ा, फिर उनके यहाँ पढ़ेगा, तो बच्चों को घूमना पड़ता था इधर उधर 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 अलग अलग सब्जेक्ट के लिए।
अलग-अलग सब्जेक्ट के लिए।
तो हमने सोचा कि ऐसा क्यों नहीं आता है कि हम एक ही छत के अंदर क्यों नहीं आते करके, सब एक छत के अंदर आ जाएंगे तो पूरा फायदा बच्चों का हो जाएगा। और एक क्लास में दूसरे क्लास में जब बच्चा जाता है तो बीच में गायब हो जाता है, उसके दोस्त कैसे रहते पता नहीं है करके।
सही बात है।
तो ऐसे इसको सोचते हुए करेक्ट करेक्ट, एक एक बार एक क्लास में बैठा है तो तीन चार पांच घंटे उसको बैठना ही है करके।
बिल्कुल सही बात। पेरेंट्स के लिए भी इन सब ये पैटर्न का बहुत काफी भी बैठा है।
तो ये हमने एक थीम लाई थी 14 अगस्त 2014 को।
फिर हमने इकट्ठा तो आ गए थे, फिर सवाल था कि नाम क्या देंगे क्लास को, ठीक है ना। तो सोचा कि चलो हमारे जो नाम के सरनेम के इनिशियल्स हैं तो उसका हमने डीडीएस ऐसा बना
सरनेम है। लेकिन ये एक अलग यूनिक नाम बन गया और इसका इम्पैक्ट भी, और डीडीएस के जो प-, नाम है और डीडीएस के जो विद्यार्थी हैं, जैसा आप खुद बता रहे हैं कि पेरेंट्स भी सीखे हैं और उनके बच्चे भी, और मैं भी उन खुशनसीब इंसानों में से, मेरे, मेरे जो पुत्र है वो भी डीडीएस एकेडमी।
दिया। हाँ। यस यस। एक ज़माना तो ऐसा था कि nagpur के कलेक्टर, nagpur के महापौर और हमारे ही एरिया के आमदार, ये तीनों एक प्लेटफॉर्म में और मेरे स्टूडेंट थे।
<laughs> क्या बात है, क्या बात। तो ऐसी पीढ़ी का निर्माण डीडीएस एकेडमी किया जाता है। अ, आपकी सक्सेस स्टोरी भी हम जानना चाहेंगे। डीडीएस की जो सक्सेस स्टोरीज
जिस मैंने कहा ना अभी कि एक बात है, एक बात और एक सक्सेस स्टोरी के बारे में बता रहा हूँ कि एक दो चार महीने पहले जितने स्टूडेंट को मेडिकल में एडमिशन मिला था उन सबके पेरेंट को बुलाया था बच्चों के साथ।
जी, ये जी। जी।
स्टूडेंट को नहीं बुलाया था कि मॉब इकट्ठा करना पॉसिबल ही नहीं था, रिस्ट्रिक्शन बहुत ज़्यादा थे।
सही बात है, रिस्ट्रिक्शंस के
तो हमने सिर्फ कहा था कि मम्मी पापा के साथ आओ और हम दूर दूर बैठेंगे और एक प्रोग्राम लिया था फेलिसिटेशन, क्योंकि बच्चों को भी अच्छा लगता है। तो जितने भी डॉक्टर्स बने थे उनके लिए था, और जितने भी पेरेंट्स थे उनको हमने कहा था कि आपको कुछ बातें शेयर करनी है तो आप शेयर कर सकते हैं करके। तो एक बात तो बहुत ही चौंकाने वाली थी, एक मम्मी एक पापा दोनों भी डॉक्टर, और दोनों ने कहा था कि हमें बहुत खुशी है कि जिस क्लास में हम खुद डॉक्टर बने हैं और उसी क्लास में हमारा बे-, बेटा भी डॉक्टर बनने जा रहा है।
जी। जी। वाह। <laughs>
तो वी आर नॉट नहीं, क्योंकि चालीस साल का बहुत बड़ा इतिहास है, बहुत बड़े लोग आते हैं जाते रहते हैं।
एक बहुत बड़ी जर्नी हो गई।
जब उन्होंने खुद कहा तो हमें बहुत अच्छा लगा। यानी ये
बिल्कुल सर, ये, ये तो दिल को मैं, अ, महसूस कर सकता हूँ कि वो मोमेंट कितना इमोशनल रहा होगा उनके लिए भी, पेरेंट्स के लिए भी, वो बच्चे के लिए भी, और as a whole DDS academy के लिए।
बहुत खुशी होती। यस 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 यस, और हमारे लिए करेक्ट करेक्ट करेक्ट।
और, अ, मैं एक सीधा सवाल पूछूं कि मैं ही पेरेंट हूँ और मैं ही स्टूडेंट हूँ, तो मैं डीडीएस एकेडमी क्यों ज्वाइन करनी है?
हम्म, ओके, चलो अच्छा सवाल पूछा आपने कि नॉर्मली क्या होता है,
मैं, मैं दर्शकों की क्यूरियोसिटी को क्लियर आपके माध्यम से क्लियर करने की कोशिश कर रहा हूँ।
हाँ हाँ हाँ, क्या होता है मालूम है क्या कि जैसे मैंने नीट का क्लास लगाया है, आपने जेई का क्लास लगाया है, ओके, तो क्या होता है कि नीट का यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी की पढ़ाई तो हो जाएँगी।
बिल्कुल,
आपने जेई का लगाया, मैं मेरे क्लास की बात नहीं कर रहा हूँ, जो जनरल क्लास की बात कर रहा हूँ आमतौर पे, तो क्या हुआ पी सी एम आपका वो भी हो गया, okay.
सभी आमतौर पर
What about English, What about electronics, what about fishery, what about computer science? जो ये एडिशनल सब्जेक्ट है वो तो आपको घर में करने पड़ेंगे। क्योंकि मैं इतना ही कहूँगा कि आपके बच्चे ने नीट का क्लास लगाया है, आपके बच्चे ने जेई का क्लास लगाया है, तो मैंने जेई पढ़ा दिया, नीट पढ़ा दिया।
सही।
उसी वक्त उसको स्टेट बोर्ड भी देना है, भले सीबीएसई बोर्ड दो या स्टेट बोर्ड दो, बोर्ड exam भी देना है।
बिल्कुल।
और ये दो पैटर्न में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। जो कॉम्पिटिटिव का पैटर्न है उसमें सिर्फ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, डॉट करके आगे जाना है, तो ये दो साल में उसको लिखने की प्रैक्टिस भी नहीं रहेंगी। तो ये इन जनरल सिनेरियो है। तो हम इससे डिफरेंट कैसे हैं ये बताने का प्रयास कर रहा हूँ। नीट वाले तो पीसीबी तो पढ़ाना ही है, पी जो पैटर्न है पीसीएम वो भी पढ़ाना है, ये तो सब पढ़ाते, हम भी पढ़ाते हैं।
बिल्कुल, जो पैटर्न है स्पेसिफिक
इसके अलावा हम इंग्लिश भी करवा लेते हैं, यानी आपको इंग्लिश के लिए बाहर समय देने की आवश्यकता नहीं है। जो अदर ऑप्शनल सब्जेक्ट है, जैसे मैंने कहा था इलेक्ट्रॉनिक्स है, जैसे मैंने कहा था कंप्यूटर साइंस है या फिशरी है, ये भी तैयारी, आईटी भी है, ये भी तैयारी है पूरा, करेक्ट।
पूरा सर्वसमावेशक हम कहेंगे।
यानी एक बार आप हमारे पास आएंगे तो पूरा, यानी बाहर जाने की आपको आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी।
नहीं पड़ेगी। सब सब चीज़ों का समावेश जो है डीडीएस एकेडमी में किया जाता है। एक सवाल चलते चलते जो आपसे बातचीत करते हुए जो आपने कहा कि जैसे पेंडेमिक सिचुएशन में आपने उन बच्चों के लिए जिनके पेरेंट्स वो खो चुके हैं पेंडेमिक में, उनके लिए आपने एक फ्री दो साल के लिए आप उनको फ्री में पढ़ाए, तो ये एक सोशल कंट्रीब्यूशन सोसाइटी के प्रति आपने जो ये बहुत अच्छा जेस्चर, इस पर आप क्या कहेंगे?
यस। जब भी पेरेंट्स आते हैं, एक और एक एग्जाम्पल दे रहा हूं।
जी।
एक पेरेंट्स आए थे क्लास में, उन्होंने कहा था कि उनके पास कोई फीस ड्यू थी, तो उन्होंने कहा था कि हम हमारा मंगलसूत्र दे देंगे और आपकी फीस दे देंगे करके।
जी। हम्म।
मैं बोला क्यों? तो उन्होंने आंसर दिया था कि हमारे मिस्टर ओला या उबर को चलाते हैं और उन्होंने जो गाड़ी ली थी वो गाड़ी उन्होंने किसी प्राइवेट यहाँ से ली, फाइनेंस से ली थी, और ये पूरा तो बंद है और हफ्ते भी नहीं दे चुके हैं, तो बोले गाड़ी भी ले गए तो हम क्या करेंगे?
जी। जी जी। नहीं, सही बात, मतलब उनके उपजीविका का साधन ही चला गया।
तो मैंने बिल्कुल मैंने कहा कि ऐसी कोई हरकत नहीं करेंगे, वो अपने पास रखो, कोई बेचने की आवश्यकता नहीं, जैसे जमेगा वैसे हमको दे देंगे, इतना हम कहते, उतना फ्लेक्सिबल, बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल है। और कोई ऐसा भी दिखता है कि भाई उसकी फाइनेंशियल पोजीशन नहीं दिखती तो हम उसको मांगने का प्रयास भी नहीं करते, क्योंकि हम देखते हैं कि सवा साल से बहुत लोगों की बहुत ज़्यादा हालत ख़राब हो गई है।
बिल्कुल सही बात कही आपने।
हाँ।
ये जो है हमने भी देखा है कि पेंडेमिक सिचुएशन ने कई लोगों को इतना पीछे ला लिया है। ऐसे में डीडीएस एकेडमी अगर बच्चों के उज्जवल भविष्य के लिए इस तरह का हाथ आगे बढ़ाती है तो ये सचमुच में एक अभिनंदनीय बात भी होती है। आज के बातों में सर के साथ में, देशपांडे सर के साथ में बात करते हुए मैंने जो समझा है वो ये समझा है कि हमें, मैं सर, मैं भी एक एग्जांपल दूंगा, टांगे का घोड़ा और रेस के घोड़े में क्या फर्क होता है। तो टांगे के घोड़े के आंखों के ऊपर में पट्टियां लगी होती है, वो उतने ही दायरे में चलता है। लेकिन डीडीएस एकेडमी में आप ऐसे विद्यार्थी तैयार करते हैं कि जिनको कोई लिमिटेशंस नहीं है, उनका वाइटल ग्रोथ के लिए आपने उनको एक ऐसे रेस में कि हर विद्यार्थी जो है अव्वल ही आएगा। तो ऐसे एकेडमी के लिए, आपके बच्चों के भविष्य के लिए, आपके एजुकेशन सोसाइटी के लिए मैं टीम की तरफ से, दर्शकों की तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ और फिर से आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने बहुत बहुत अच्छी बात की।
Thank you.
मैं भी आपका विद्यार्थी बन गया हूँ। <laughs> धन्यवाद।